चार दिनों तक चलने वाले छठ महापर्व को लेकर तैयारियाँ जो है वो तेज हो चुकी हैं। दीपावली बीतने के साथ ही छठी मैया और भगवान भास्कर की पूजा अर्चना को लेकर श्रद्धालु जो है वो पूरी तरह से तैयारियों में जुट गए हैं। शहर से लेकर गाँव तक पूजा की तैयारियाँ जोर शोर से चल रही हैं। छठ घाटों की साफ सफाई को लेकर भी अभियान जो है वो चल रहे हैं। छठ घाटों के लिए जो साफ सफाई का दौर है उसमें कई लोग जो है वो अपना योगदान देते हैं और घाटों की सफाई करने में जुट जाते हैं। लोग पूजा अर्चना में इस्तेमाल होने वाली सामग्री की खरीदारी कर रहे हैं। चार दिनों तक चलने वाले इस महापर्व को मन्नतों का पर्व भी कहा जाता है। इस दिन महिलाएँ लगातार जो है 36 घंटे का निर्जला व्रत रखती हैं, जिससे कि सुहाग और बेटे की रक्षा हो सके। कुल मिलाकर कह सकते हैं सूर्य उपासना का महापर्व कहा जाता है छठ। Bihar और Uttar Pradesh के परिवेश से जो लोग आते हैं वो खासकर इस पर्व को मनाते हैं। इस, इसे पर्व ही नहीं महापर्व का नाम भी इसलिए दिया जाता है क्योंकि अगर आप देखें तो डूबते हुए सूर्य की उपासना सिर्फ इसी पर्व में की जाती है। उगते हुए सूर्य को जल देते, जल चढ़ाते और उसकी पूजा करते तो आपने देखा होगा, लेकिन छठ का ये महापर्व है जिसमें डूबते हुए सूर्य की भी उपासना की जाती है। सूर्य उपासना का महापर्व कहलाता है। भगवान भास्कर को खुश करने का पर्व ये कहलाता है। ये महापर्व छठ जो है वो चार दिनों तक चलता है। कल से शुरुआत हो रही है, नहाए खाए है। नहाए खाए में खासकर गंगा घाटों पर लोग जाते हैं। आ, नदी तालाब जो नदी है जिनकी मान्यताएँ हैं वहां जाकर पानी लेकर आते हैं अपने घर और उससे ही जो है भोजन बनता है।